धनबाद में शनिवार को फिर गोलिया तड़ाई गोलियों की अवाज से मठकूरिया की लोगों की नीन टूरी आज धनतेरस का तेवहार भी है इस तेवहार की दिन बैंक मोड के मठकूरिया समशान घाट की समीग एक युवक को ताबड तोड तीन गोलिया मार दी गई सूचना मिलने पर पहुँची बैंक मोड पुलिस ने घायल को धनबाद के SNMMCH अस्पताल पहुचाया और वहाँ से उसे बहतर एलाज के लिए रफर कर दिया गया उसकी हालत गंभीर बनी हुई है घायल का नाम धरमेंद्रोयादव बताया गया शनिवार की सुबा वो मोटर बाइक से कही जा रहे थे कि घात लगाए तीन लोगों ने पहले धरमेंद्रोयादव के साथ मार पीठी फिर गोली मार संपत्ती विवाद को लेकर घटना की गई परिवार वाले भी इसकी पुष्टी कर रहे हैं और पुलिस भी बैंक मोड के थानेदा डॉक्टर पीके सिंग ने बताया कि ये परिवार विहार के आरा का रहने वाला है गाओं में संपत्ती विवाद चल रहा है अब तक जो सूचना मिल रही है उसके मुताबिक धरमेंद्र के चचेरे भाई ने अन्ने के साथ मिलकर घटना को अंजाम द जिसको चोट लगी है चुकि घर उसका वहीं पर है समसानगाट के पास ही और उसके चचिरा भाई है अभी तक जो सुचनाई की चचरा भाई है हम लोगा टॉप प्राइरिटी है कि जिसको चोट लगी है उसको पचाना और उसको मदब तर इसके बाद बाकी चीजें है वो परिजनों का आरोब है कि चचेरे भाई नहीं अनलोगों की मदद से गोली मारी है बहरहाल धन्बात में छोटी-छोटी विवादों में गोली बारी का ट्रेंड बढ़ता जा रहा है परिजनों का कहना है कि जमीन बटवारे को लेकर उनके परिवार में विवाद चल रहा है इसी विवाद में शनिवार की सुबा मटकुरिया समशान घाट के समीब धरमेंद्रयादव को घेड लिया गया और उन पर गोली चला दी गई घायल का विकास नगर में दूत का कारोबार है धनबाद से ब्यूरो रिपोर्ट